नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कृष्ण और आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल fire in India में। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कि कैसे हम longterminvestment के लिए स्टॉक सेलेक्ट कर सकते हैं, इसके पीछे के प्रिंसिपल्स क्या हैं, क्या है फायदे longterminvestment के, और किस तरह से हम Google शीट को इस्तेमाल कर सकते हैं आसानी से वो स्टॉक्स देखने के लिए जो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे कैंडिडेट साबित हो सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि basic principle for long term investing क्या है। बेसिक प्रिंसिपल्स, हमें किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए longterminvestment के लिए। तो सबसे पहले हमें आइडेंटिफाई करनी पड़ती है कई सारी कंपनीज जिनका ग्रोथ पोटेंशियल बहुत अच्छा हो। उसके बाद उन कंपनीज में हमें छोटे-छोटे अमाउंट इन्वेस्ट करने होते हैं। और उसके बाद क्या होता है, जब आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया, कुछ कंपनीज कुछ अगले सालों में, हम बात कर रहे हैं 10-20 सालों की, उनमें से कुछ कंपनीज बहुत ज्यादा ग्रो कर जाएंगी, टेन एक्स ट्वेंटी एक्स हो सकती हैं। कुछ कंपनी थोड़ा बहुत ग्रो करेंगी और कुछ कंपनी कुछ नहीं ग्रो करेंगी, हो सकती है नेगेटिव में हो। लेकिन जो कंपनीज एक्सपोनेंशियली ग्रो करती हैं उसका जो असर आपके portfolio पे होता है वो होता है पूरा पैसा वसूल, यानी कि आपका portfolio चमक जाता है उन कुछ कंपनियों की वजह से। इसका एग्जाम्पल भी मैं आपको समझाता हूं कैसे। तो आपने शायद शार्क टैंक का नाम सुना होगा, ये वर्ल्ड फेमस एक प्रोग्राम है जहां पे कई सारे शार्क्स यानी कि बिजनेसमैन एक जज पैनल की तरह बैठते हैं, उसके सामने फिर बिजनेसेस आते हैं, लोग अपने बिजनेस को प्रेजेंट करते हैं, शार्क्स उनसे क्वेश्चन पूछते हैं बिजनेस के बारे में ताकि शार्क्स मतलब वो जो इन्वेस्टर्स हैं उसे समझ सकें कि क्या है बिजनेस, इसका पोटेंशियल क्या है, इनके सेल्स क्या चल रहे हैं, इनकी प्रॉफिटेबिलिटी क्या चल रही है, सारे तरह के क्वेश्चन पूछते हैं और उसके बाद उन्हें ऑफर देते हैं कि ओके मैं आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहता हूं, और जो भी ऑफर ले लेता है उसके बिजनेस में वो इन्वेस्ट कर देते हैं। और ऐसा वो एक दो कंपनी में नहीं करते, वो कई सारी कंपनीज में एक ही शार्क कई सारी कंपनीज में इन्वेस्ट करता है, क्योंकि उसे पता है कि आज अगर मैं 10 कंपनीज पे बेट लूंगा उसमें से हो सकता है 5 तो बिल्कुल फेल हो जाएं, 2 थोड़ी बहुत चलें, लेकिन बाकी की जो 3 है वो इतना मुझे ग्रोथ दे देंगी कि मेरा जितना भी पैसा लगा है पूरे portfolio में वो अच्छा खासा मेरे को रिटर्न कमा के देगा। तो इस तरह से इन्वेस्टर्स आइडेंटिफाई करते हैं कि किन कंपनीज में उन्हें इन्वेस्ट करना है। तो हमें भी यहाँ बनना है एक शार्क, अपना एक शार्क टैंक लॉन्च करना है जिसमें हमें बिजनेसेस को इन्वाइट नहीं करना पड़ेगा। यहाँ तो ये लोग स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन हम इन्वेस्ट करेंगे उन कंपनीज में जो हमारे स्टॉक एक्सचेंजेस पे लिस्टेड हैं। तो कैसे फाइंड करेंगे हम कि कौन सी कंपनीज अच्छी हैं, कौन सी नहीं है, कौन सी हमारे portfolio के लिए सूटेबल हो सकती हैं और किसमें हम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, तो आइए वो जानते हैं। तो इस तरह से इन्वेस्टमेंट करने का फायदा क्या होता है उसका एग्जाम्पल मैं अपने एक फॉलोअर के एग्जाम्पल से आपको दूंगा, जिन्होंने मेरे साथ अपनी portfolio शेयर करा था कुछ समय पहले। तो 2 साल पहले उन्होंने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करी थी, तो अभी उनका portfolio कैसा दिखता है आइए वो देखते हैं। तो ये है उनका portfolio. आप टॉप में देखेंगे तो टोटल स्टॉक्स दिख रहे हैं 16। इसमें हमने ग्रीन में मार्क किया है उन स्टॉक्स को जो 50% से ऊपर ट्रेड कर रहे हैं अपने करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से, नॉर्मल परफॉर्मर जो 0 से 50% के बीच में है, और बैड परफॉर्मर्स या नॉन परफॉर्मर्स लॉस मेकर्स जो कि 0 से नीचे हैं, मतलब लॉस में चल रहे हैं। तो 16 में से 7 सुपर हीरोज, 6 नॉर्मल और 3 नॉन परफॉर्मर्स। ठीक है, तो इसका ओवरऑल इफेक्ट क्या हुआ है, उन्होंने 21 लाख के करीब इन्वेस्ट किया था और उनका portfolio अभी करंट मार्केट वैल्यू हो गया है 40 लाख 68,000। तो उनका प्रॉफिट चल रहा है 19 लाख 60,000। उसमें से विनर्स का प्रॉफिट देखें तो 20 लाख 23,000 है और लूजर्स का लॉस देखें तो 63,000 है। तो ये काफी अच्छा portfolio वो बना पाए हैं। तो जो विनर्स होते हैं वो आपके लूजर्स को इतने अच्छे से ओवरटेक कर लेते हैं। अगर आपने फंडामेंटली अच्छी कंपनी सेलेक्ट करी है, सही टाइम पे इन्वेस्ट किया है, सही स्ट्रेटेजी से इन्वेस्ट किया है, तो आप भी इस तरह का portfolio बना सकते हैं। और ये दो साल का portfolio है जो उन्होंने बनाया था। इमेजिन कीजिए दस साल में किस तरह की ग्रोथ आ सकती है अगर हम ऐसा कर पाए तो। तो आइए अब जानते हैं हम किस प्रकार से इस तरह के स्टॉक सेलेक्ट कर सकते हैं जो इस तरह के ग्रोथ पोटेंशियल हमें ऑफर कर सकते हैं। तो इसके लिए यूज करेंगे हम मेरे गुरुजी महेश कौशिक जी द्वारा दी गई लॉन्ग टर्म वैल्यू इंडेक्स वाली स्ट्रेटजी, जिसका शॉर्ट फॉर्म है LTVI। तो कैसे बनाते हैं हम एक लॉन्ग टर्म वैल्यू इंडेक्स किसी स्टॉक के लिए और कैसे वो हमें हेल्प करता है सेलेक्ट करने के लिए कि इतने सारे स्टॉक्स में से हमें कुछ चंद स्टॉक ही लेने हैं जिसमें हम इन्वेस्ट कर पाए, क्योंकि शेयर मार्केट में तो तीन हजार चार हजार स्टॉक लिस्टेड हैं, लेकिन उसमें से हम कुछ ही में इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि हमारा कैपिटल साइज उस हिसाब से है और कई सारी कंपनीज ऐसे हैं जो इन्वेस्टेबल ही नहीं है। तो कैसे आइडेंटिफाई करें, वही है LTVI का बेसिक प्रिंसिपल। तो इसका पूरा वीडियो महेश सर के चैनल पे है, जो मैं आपको लिंक दे दूंगा अपनी शीट में, आप उसको जाके जरूर देखिएगा। उन्होंने पूरा एक्सप्लेन किया है पूरे बिजनेस के तरीके से कि कैसे समझना है। मैं इसे शॉर्ट में आपको गूगल फाइनेंस के पर्सपेक्टिव से सिखाऊंगा कि गूगल शीट में हमें ऑटोमेटिकली ये लिस्ट कैसे फिल्टर आउट होके मिलेगी और फिर हमें उसे कैसे यूज करना है। प्लस मैंने एक एनहांसमेंट किया है जो महेश सर अपने वीडियो में बताते बताते थोड़ा सा चेंज कर दिया था उन्होंने अपना तरीका, लेकिन मैंने उन्हीं का तरीका यूज करके एक ऐसी लिस्ट बनाई है जिससे हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो आइए अब देखते हैं वो वाली शीट और बताता हूं कैसे यूज करना है उसे। तो ये है वो लॉन्ग टर्म वैल्यू इंडेक्स की शीट, LTVI की शीट। सबसे ऊपर मैंने महेश सर का वीडियो दिया है जो मैंने आपको बोला है कि जाके देखिएगा, उसमें पूरा उन्होंने एक्सप्लेन किया है कि क्या-क्या हर एक पैरामीटर होता है। मैं यहाँ सिर्फ शॉर्ट में उसका समरी बताने वाला हूं आपको, और फिर नेक्स्ट मैं यहाँ पे अपना वीडियो ऐड कर दूंगा ताकि जो लोग ये शीट को रेफर करें क्विकली मेरा ये वाला वीडियो यहीं से रेफर कर पाए। तो इस स्ट्रेटेजी में क्या होता है, महेश सर हमें हर तीन चार महीने में एक डेटा बैंक डाउनलोड करके अपने ब्लॉग पे प्रोवाइड करते हैं, जिसमें बीएसई पे लिस्टेड सारी कंपनीज का डेटा होता है, फंडामेंटल डेटा, जिससे हम उन्हें स्कैन कर सकते हैं, समझ सकते हैं कि इनका बिजनेस कैसा है और उसके हिसाब से अपने लिए पिक कर सकते हैं कौन से स्टॉक हम यूज करना चाहते हैं। तो उसका जो लिंक है जहां पे वो अपलोड करते हैं वो ये मैंने दे दिया है यहाँ पे, winning theory dot Mahesh Kaushik dot com. तो उस डेटा बैंक में उन्होंने क्या फिल्टर्स यूज किए हैं वो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिस्ट किए हैं कि बुक वैल्यू किसी शेयर की जीरो या उससे बड़ी होनी चाहिए। सेकंड फिल्टर है कि उसके जो सेल्स हैं वो वन करोड़ से ऊपर होने चाहिए। थर्ड है उसका ईपीएस यानी कि अर्निंग पर शेयर जीरो से ऊपर होना चाहिए। फोर्थ फिल्टर है return on net worth percentage zero से ऊपर होनी चाहिए। और फिफ्थ है प्रमोटर्स की प्लेजिंग जीरो होनी चाहिए, मतलब कोई प्लेज नहीं किया होना चाहिए उन्होंने अपना स्टॉक।
तो ये हो गए सारे फिल्टर। तो जब आप उनका डेटा बैंक देखेंगे तो इस तरह से दिखता है। मैंने यहाँ पे डाला है, ये डेटा बैंक वाली शीट है यहाँ पे, ठीक है। तो जब भी वो डेटा बैंक प्रोवाइड करेंगे, इस शीट में हम अपलोड कर सकते हैं उनका डेटा बैंक, इसी फॉर्मेट में वो प्रोवाइड करते हैं। ये जो येलो कॉलम्स है सारे इसके नीचे, ठीक है, यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है डेटा। उसके बाद का जो बाकी की शीट्स हैं वो ऑटोमेटिकली फिल्टर करके हमें रिजल्ट देंगे। मैं धीरे धीरे करके आपको एक एक शीट की फंक्शनैलिटीज बताता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अगेन वो वाला ब्लॉग बता दिया है कि कहाँ से डेटा बैंक डाउनलोड होता है। अभी देखिए यहाँ पे काउंट ऑफ स्टॉक्स हैं 3940, ये सारे बीएसई के स्टॉक हैं जो उन्होंने डेटा बैंक में दिए थे। तो ऑलमोस्ट 4000 स्टॉक्स हमारे पास यहाँ पे हैं। तो इनमें से हमें 5, 10, 15 ऐसे स्टॉक निकालने हैं जिसमें हम लॉन्ग टर्म 10 से 15 साल के लिए SIP शुरू कर सकें, यानी कि धीरे धीरे हम उनमें इन्वेस्ट करेंगे ताकि लॉन्ग टर्म में हमारा एक ऐसा portfolio बन जाए जिसको हम अपने रिटायरमेंट के लिए और मे बी बच्चों की प्लानिंग के लिए या अपने वेकेशन के लिए, जिस चीज के लिए भी आप यूज करना चाहते हैं, मतलब एक तरह से आप अपना बड़ा कॉर्पस बना पाएंगे और आगे जाके आप उसे यूज कर पाएंगे अपने फन के लिए, अपने कामों के लिए। तो इसे मैंने डाउनलोड किया था सेकेंड अक्टूबर 2024, वो डेट मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो जब जब मैं इस शीट को अपडेट करूंगा, जब जब डेटा बैंक सर देंगे मैं यहाँ पे डाल दूंगा, तो यहाँ डेट भी अपडेट कर दूंगा। तो इसके ऊपर मैंने यहीं पे फिल्टर लिख दिया है कि पहला फिल्टर क्या है, उसका क्राइटेरिया क्या है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, जो मैंने अभी आपको स्ट्रेटेजी शीट में बताया था। तो ये रॉ डेटा बैंक है, यहाँ पे कोई फिल्टर अभी लगे नहीं है। तो ये पांच फिल्टर लगाने के बाद जो हमारा डेटा आता है वो है फिल्टर्ड डेटा बैंक। यहाँ सारे फिल्टर्स लग गए हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास बची हैं 2217 कंपनीज। अभी भी ये बहुत ज्यादा है, इसमें से भी हमें 5-10 सेलेक्ट करने हैं, तो बहुत बड़ा काम है। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके बाद निकालते हैं हम LTVI। उसके लिए हमें चाहिए ये चार चीजें, price divided by book value जिसे PB कहेंगे, price divided by EPS PE, price divided by NSPS PNSPS and price divided by RONW। ये सारे parameters price, book value, EPS सारे डेटाबेस में अवेलेबल हैं, ठीक है। और इन चारों को ऐड करके हम निकालेंगे LTVI जो है लॉन्ग टर्म वैल्यू इंडेक्स। तो ये जो फिल्टर्ड डेटा बैंक है, यहाँ लास्ट में मैंने डाल दिया फॉर्मूला जिससे कि ये सारी वैल्यूज कैलकुलेट हो रही हैं, ठीक है। और फाइनली यहाँ LTVI last वाले कॉलम में आ रहा है। इसके बाद नेक्स्ट हम क्या करते हैं, प्रिपेयरिंग फाइनल लिस्ट। तो ओरिजिनल वर्जन और FIRE एनहांस वर्जन, यहाँ पे दो चीजें हैं, ठीक है। तो जब आप सर का वीडियो देखेंगे, महेश सर का, तो आपको दिखेगा कि उन्होंने कैसे प्रिपेयर किया ये पूरा लिस्ट, क्या उनका फ्लो था, और वहां पे उन्होंने छोटा सा एक चेंज किया ताकि ये लिस्ट सॉर्ट करने में आसान हो जाए एक्सेल में। लेकिन क्योंकि मैंने Google शीट को ऑटोमेट किया हुआ है, मैंने उन्हीं के पैरामीटर जो उन्होंने बताए थे वही यूज करके एक नई लिस्ट बनाई है। मैं आपको बताऊंगा वो लिस्ट क्या है और किस बेसिस पे है। तो ओरिजिनल वर्जन जो है वो महेश सर ने जो वीडियो में बताया वो है। तो उसमें हम क्या करते हैं, ये जो फाइनल फिल्टर्ड लिस्ट ऊपर हमारे पास आई थी उसमें sort by LTVI in ascending order, मतलब जो सबसे कम LTVI है वो सबसे ऊपर आ जाएगा और सबसे ज्यादा वाला सबसे नीचे चला जाएगा। इस तरह की हम सॉर्टिंग कर देंगे।
क्योंकि lower the LTVI better the value of stock. जितना लो होगा LTVI उतना अच्छा है स्टॉक वैल्यू वाइज, मतलब एक वैल्यू बाय है। ये सॉर्टिंग करने के बाद हमारी नंबर ऑफ कंपनीज तो कम होंगी नहीं, तो हम क्या करते हैं उसमें से 500 टॉप की कंपनीज रख लेते हैं, ठीक है। और उस 500 कंपनीज को फिर हम सॉर्ट करते हैं मार्केट कैप से, वो निकल के आती है हमारी फाइनल लिस्ट जो ओरिजिनल वर्जन के हिसाब से, जो आप यहाँ पे देखेंगे टॉप 500 एमसीके, वो ये वाली लिस्ट है जो 500 स्टॉक हमने सॉर्ट करे हैं। पहले हमने LTVI के हिसाब से इनको सॉर्ट करा, उसके बाद 500 टॉप के रखे और फिर हमने मार्केट कैप के हिसाब से सॉर्ट कर दिया। जो हाईएस्ट मार्केट कैप है वो सबसे ऊपर आ रहा है और फिर धीरे धीरे मार्केट कैप कम हो रहा है इसमें। तो ये है हमारी टॉप 500 लिस्ट। फिर इसमें से महेश सर ने क्या कहा, हमें सेक्टर को देखना है और एक सेक्टर में से एक स्टॉक स्टार्ट करना है, पिक करना, मतलब टॉप से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले इंश्योरेंस का सेक्टर आ रहा है जिसमें से एलआईसी का शेयर आ रहा है, तो ये हम पिक कर लेंगे। नेक्स्ट ऑयल एक्सप्लोरेशन का है जो ओएनजीसी का शेयर आ रहा है, फिर रिफाइनरीज का शेयर जो आईओसी है, फिर उसके बाद फाइनेंस टर्म लेंडिंग पीएफसी का शेयर है। रिफाइनरीज अब रिपीट हो गया, देखिए रिफाइनरीज हम ऑलरेडी यहाँ पिक कर चुके थे आईओसी, अब यहाँ रिफाइनरीज रिपीट हो गया, मतलब सेम सेक्टर रिपीट हो रहा है, तो हमें सेम सेक्टर में दोबारा इन्वेस्ट नहीं करना है, हमें डाइवर्सिफिकेशन करना है, इसलिए हम अलग-अलग सेक्टर्स को चूज करेंगे। तो रिफाइनरीज का ये वाला छोड़ देंगे। नेक्स्ट फिर से फाइनेंस टर्म लेंडिंग रिपीट हो रहा है, इसको छोड़ देंगे। इंडस्ट्रियल गैसेज एंड फ्यूल्स नया है तो गेल को उठा लेंगे। तो इस तरह से हम अपने टॉप के जो भी हर एक सेक्टर से हैं वो उठाते हुए चलते हैं। तो उसके लिए मैंने ये फाइनल लिस्ट यहाँ पे ऐड की है, फाइनल लिस्ट एमसीके, मतलब जो ओरिजिनल वर्जन है वो एमसीके नाम से है। ये ऑटोमेटिकली हर एक सेक्टर को उठाएगा और उसमें से जो टॉप का शेयर है वो उठा लेगा। इंश्योरेंस के सेक्टर से इसने एलआईसी को उठा लिया, ऑयल एक्सप्लोरेशन से इसने ओएनजीसी को उठा लिया, रिफाइनरी से आईओसी को उठा लिया। तो बेसिकली ये यहाँ से शीट से चेक करते हुए चल रहा है, एक एक को उठा रहा है और जो भी रिपीटेशन है उसको इग्नोर कर रहा है। इस तरह से ये फाइनल लिस्ट हमारी बन गई है। तो ये हो गई ओरिजिनल वर्जन की फाइनल लिस्ट। मैंने क्या किया इसमें, तो जैसे मैंने कहा सर ने जैसे जैसे फ्लो में बताया कि ऐसे ऐसे हमें लिस्ट को सॉर्ट करना है, वही मैंने फ्लो रखा है। मैंने LTVI के हिसाब से इनको सॉर्ट किया ताकि सबसे कम LTVI ऊपर आ जाए, और उसके बाद मैंने उन स्टॉक्स को हटा दिया जिसमें मार्केट कैप 5000 से नीचे का था, क्योंकि जितना कम मार्केट कैप होता है उतना स्टॉक यू नो कम ट्रेड होता है, उसे मैनिपुलेट करना आसान होता है। तो हायर मार्केट कैप वाले मैनिपुलेट कम हो सकते हैं और आसानी से कोई उन्हें मैनिपुलेट नहीं कर सकता। तो ये वाली जो FIRE एनहांस वर्जन है इसकी जो लिस्ट है, पहले तो आप टॉप स्टॉक्स FIRE यहाँ पे देख पाएंगे, ये मैंने यहाँ पे निकाल दिया, और मार्केट कैप 5000 ये येलो में मैंने दिया है। मेरी शीट्स में जहां येलो होता है वो एक कस्टम वैल्यू है जिसे चेंज करके आप शीट के रिजल्ट्स बदल सकते हैं। तो यहाँ मैंने 5000 दिया है। किसी को अगर और हायर मार्केट कैप वाली कंपनीज देखनी है तो इसको बढ़ा सकता है, कम वाली देखनी है तो घटा सकता है, उसके हिसाब से ऑटोमेटिकली रिजल्ट्स चेंज हो जाएंगे। और कितने स्टॉक बचे हैं इस शीट में वो यहाँ पे आएगा, काउंट ऑफ स्टॉक्स 580 बचे हैं। और इसको फाइनली वही किया मैंने कि हर एक जो सेक्टर पहले आ रहा है, देखिए यहाँ बैंक पब्लिक सबसे पहले आ रहा था कैनरा बैंक, फिर बैंक प्राइवेट के दो आ रहे थे तो पहले साउथ इंडिया आ रहा है, यानी कि हम साउथ इंडियन बैंक को उठा लेंगे। तो यहाँ फाइनल लिस्ट FIRE में आप देखेंगे कैनरा बैंक है, फिर साउथ इंडियन बैंक है, यानी कि यहाँ सेक्टर हर एक चेंज होते जा रहा है और उसमें से जो भी टॉप का है स्टॉक जिसका LTVI कम है और मार्केट कैप 5000 से ऊपर है, वो ये लिस्ट है। तो पर्सनली मैं इस वाली लिस्ट में इन्वेस्ट करूंगा और ये महेश सर की ही स्ट्रैटेजी है। मुझे ये वाला ज्यादा पसंद आया क्योंकि बेसिकली क्या होता है, जो बड़े मार्केट कैप वाली कंपनीज है उनके ग्रोथ उतने स्पीड से नहीं होते लॉन्ग टर्म में जो लोअर मार्केट कैप वाली कंपनी है जितने उनके होते हैं। लेकिन ऐसे नहीं कि लोअर कैप में हम बिल्कुल ही लोअर चले जाएं, जैसे मैंने कहा वहां मैनिपुलेशन आसानी है और सर्किट्स लगते रहते हैं, कभी भी कंपनी गायब भी हो सकती है, बहुत ज्यादा लो चले गए आप तो। तो एक ऐसा रखना पड़ता है नंबर जो 5000 करोड़ मुझे डिसेंट लगा, ठीक लगा, तो वो मैंने अपने लिए रखा है। और इसमें दिख भी रही है वो वाली कंपनीज आ रही हैं टॉप में जिन्हें हम जाना पहचाना नाम दिख रहा है। कैनरा बैंक एक अच्छा खासा नाम है, साउथ इंडियन बैंक अच्छा खासा नाम है, बीपीसीएल अच्छा खासा नाम है। तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ऐसे अजीबोगरीब कोई नाम दिखाई दिए जिसका आपने नाम भी नहीं सुना है उन्हें तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। लेकिन जहां पे you know नाम दिख रहे हैं या फिर आपको और, क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप और रिसर्च करना चाहते हैं तो इन कंपनीज को जाके आप रिसर्च कर सकते हैं, फिर अपनी फाइनल लिस्ट तैयार कर सकते हैं। मैं बेसिकली बहुत सिंपल रखने वाला हूं, ये जो फाइनल लिस्ट आ गई इसमें से टॉप 10 या 15 लूंगा और हर एक में 1000 या 1500 के करीब SIP, monthly SIP कर दूंगा, क्योंकि बेसिकली मुझे मंथ में 15,000 टू 20,000 इन्वेस्ट करना है लॉन्ग टर्म के लिए, तो उसके हिसाब से मैं SIP कैलकुलेट कर लूंगा। तो अराउंड 15 कंपनीज मैं पिक करता हूं तो 1000 रुपीज हर एक कंपनी में SIP करूंगा मंथली, तो मेरा 15,000 ओवरऑल portfolio में हर महीने इन्वेस्ट होते हुए चलेगा। तो ये है मेरी फाइनल लिस्ट, ठीक है। तो जो भी लिस्ट आपको पसंद है, एमसीके वाली फाइनल लिस्ट या फिर FIRE वाली फाइनल लिस्ट, आपका you know अपनी अंडरस्टैंडिंग है, जो भी आपको कंफर्टेबल लगता है आप वो वाली लिस्ट यूज कर सकते हैं। और जब जब डेटा बैंक अपलोड होगा, सर 3-4 महीने में अपलोड करते रहते हैं, मैं ये वाला डेटा बैंक अपलोड कर दूंगा। आप खुद से भी कर सकते हैं, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जो ये डेटा बैंक है इसको डिलीट कर देना है यहाँ से सारी वैल्यूज नीचे, और जो नया वाला है वो पेस्ट वैल्यू स्पेशल कर देना है और आपका नया डेटा बैंक फिल्टर्ड लिस्ट सब तैयार हो जाएगा, ठीक है। एक बार आपने SIP शुरू कर दी, 12 महीने तक कुछ नहीं करना है, मतलब एक साल तक कुछ नहीं करना है, SIP चलते रहने दीजिए। उसके बाद जाके आपको रिव्यू करना है अपना portfolio, तो यानी कि ये दोबारा स्कैन रन करना पड़ेगा आपको उस वक्त के डेटाबेस के हिसाब से, और फिर देखना पड़ेगा कि आपकी जो कंपनी है जो आपने सेलेक्ट करी थी क्या वो अभी भी टॉप 50 में है या नहीं। टॉप 50 में है तो आप SIP चालू रखें, उसमें इन्वेस्टमेंट चालू रखें। अगर वो टॉप 50 से हट गया है और प्रॉफिट में है, आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए और एक नई कंपनी ऐड कर लीजिए। मतलब जितनी भी कंपनी आउट हो रही है उतनी नई कंपनी आप ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर वो टॉप 50 में जब तक चल रहा है आप उसमें SIP चालू रखिए लॉन्ग टर्म के लिए और इन्वेस्टमेंट करते रहिए। और इसमें SIP को मैनेज कैसे करना है, तो ये वाली जो शीट है इसका लिंक मैंने आपको दे दिया है, जो मैंने कुछ दिनों पहले मल्टीपल SIP मैनेजमेंट वाला वीडियो बनाया था जिसमें मैंने रीइंकार्नेशन की बात करी थी SIP के द्वारा, अगर कोई लॉस मेकिंग स्टॉक है या फिर कोई नई SIP स्टार्ट करनी है तो उसी वाली स्ट्रैटेजी, उसी वाली शीट में मैंने इसका लिंक यहां ऐड कर दिया। स्ट्रैटेजी शीट में जाएंगे तो LTVI sheet for selecting stocks for long term investment, इसको आप खोलेंगे तो ये वाली शीट आपको मिल जाएगी। उसके बाद आप सीधा फाइनल लिस्ट में जाके FIRE या फिर एमसीके जो भी आपको पसंद है उसमें से अपने स्टॉक्स पिक कर सकते हैं और SIP कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इस शीट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था जहां पे इस पूरी LTVI का मैंने लिंक डाला है, उसका वीडियो का लिंक भी मैं डाल दूंगा और परचेस करने का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वहां से आप इसे यूज करके परचेस कर सकते हैं और उसके बाद अपना लॉन्ग टर्म portfolio बनाना शुरू कर सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए। जल्दी ही मिलूंगा आपसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। नमस्कार।